नमस्कार विद्यार्थियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Gyanodaya Academy Hanumangarh junction के इस ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर। क्लास 10th की हिंदी चल रही है हमारी और चैप्टर नंबर फर्स्ट यानी कि पाठ एक सूरदास जी हम कंप्लीट कर चुके हैं। और लास्ट वीडियो में हमने आपका पार्ट नंबर दो तुलसीदास जी शुरू कर दिया था और इसका जो पार्ट वन था उसमें तुलसीदास जी के हमने जीवन परिचय के बारे में बात की। आज के इस छोटे से वीडियो में पाठ परिचय की बात करेंगे क्योंकि पाठ परिचय भी आपसे पूछा जाता है। जी हाँ, टेंथ में आपको पता है अब N C R T R B S E board के जो स्टूडेंट्स हैं उनका N C R T syllabus आ गया है और एन सी आर टी में उनकी बुक है क्षितिज टू और जो उनकी बुक है क्षितिज टू, इस क्षितिज टू बुक में चैप्टर नंबर सेकंड हमारा चल रहा है तुलसीदास। और तुलसीदास का वो टॉपिक जिस पर हम आज बात करेंगे वो है पाठ परिचय। जी हाँ, तुलसीदास का जीवन परिचय हम कर चुके हैं, आज तुलसीदास जी के पाठ परिचय के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो देखिए, जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये जो हमारा पाठ है तुलसीदास जी का, इसमें देखिए कि यह अंश रामचरितमानस के बालकांड से लिया गया। सबसे पहले तो हमें ये पता लगाना है कि हमारा जो टॉपिक है लक्ष्मण परशुराम संवाद, वो रामचरितमानस से लिया गया। और रामचरितमानस में सात कांड है। जी हाँ, कितने कांड है रामचरितमानस में? सात कांड है और सात में से एक कांड है बालकांड। उस बालकांड से ये जो है हमारा जो पद्यांश है लिया गया है। अब इसमें था क्या, देखिए रामचरितमानस के बालकांड से लिया गया है सीता स्वयंवर, यानी सीता जी के विवाह के लिए उनके पिता के द्वारा एक स्वयंवर आयोजन किया गया है। मैं राम के द्वारा, राम भगवान भी अपने भाई लक्ष्मण के साथ, गुरु के साथ इस स्वयंवर में जाते हैं और राम के द्वारा शिव धनुष भंग करने के बाद, यानी एक धनुष था जो भी उसकी प्रतीक्षा चढ़ा देगा, जो उस धनुष को सही एकदम उसकी जो डोरी चढ़ा देगा उसका विवाह सीता से होगा। और ये राम जी करते हैं वो शिव धनुष, जब राम जी वो डोरी चढ़ा रहे होते हैं तो शिव धनुष टूट जाता है। तो शिव धनुष भंग होने के बाद मुनि परशुराम, जो कि शिव जी के परम भक्त माने गए हैं, परशुराम जी को जब यह समाचार मिलता है तो वो क्रोधित हो जाते हैं, उन्हें गुस्सा आ जाता है और वो उस स्थान पे आ जाते हैं जहां सीता जी का स्वयंवर हो रहा था। शिव धनुष को खंडित देखकर, जैसे उन्होंने अपने भगवान इष्ट देव शिव जी के धनुष को खंडित देखा, वे आपे से बाहर हो जाते हैं, यानी उनका अपने आप पर कंट्रोल नहीं रहता, बस नहीं रहता। और राम के विनय और विश्वामित्र के समझाने पर तथा राम की शक्ति की परीक्षा लेकर अंततः उनका गुस्सा शांत होता है। और अंत में जब विश्वामित्र समझाते हैं, वो राम की शक्ति परीक्षा लेते हैं, तब जाकर परशुराम का गुस्सा क्या होता है, शांत होता है। इसी बीच में, घटना के बीच में ही राम, लक्ष्मण और परशुराम के बीच में जो संवाद हुआ उस प्रसंग को यहाँ प्रस्तुत किया गया है। जी हाँ, राम, लक्ष्मण और परशुराम, स्पेशली अगर बात करें इसमें लक्ष्मण परशुराम संवाद है। लक्ष्मण और परशुराम जी के बीच में जो संवाद हुआ उसको यहाँ प्रस्तुत किया गया है। परशुराम के क्रोध भरे वाक्यों का उत्तर लक्ष्मण व्यंग्य वचनों से देते हैं, जिससे परशुराम जी का जो क्रोध है, गुस्सा है, वो और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। इस प्रसंग की विशेषता है कि लक्ष्मण की वीर रस से पगी व्यंग्योक्तियाँ व तो और व्यंजना शैली को सरस अभिव्यक्ति इसमें की गई है कि किस प्रकार जो वचनों से जो एक युद्ध होता है लक्ष्मण और परशुराम में, उसे इस चैप्टर के अंदर बताया गया है, जिसे हम नेक्स्ट वीडियो के साथ एक एक पद्यांश को अच्छी तरह करने वाले हैं। तो मिलते हैं विद्यार्थियों नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.